दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम aaj ki baat के साथ मैं urmilesh. इन दिनों मानवाधिकार को लेकर फिर एक बार बहस शुरू हो गई है या खड़ी की गई है। मानवाधिकार पर अगर बहस हो बहुत अच्छी बात है, चर्चा हो इससे अच्छी बात क्या होगी, लेकिन सवालात खड़े किए जा रहे हैं और सवालात देश की टॉप जो हस्तियां हैं, बड़ी हस्तियां हैं, वो भी खड़ी कर रही हैं। जिन पर जिम्मेदारी है मानवाधिकारों के संरक्षण की, वो लोग भी कह रहे हैं, और वो भी मानवाधिकार आयोग जो अपने देश में है, जिसकी हालत क्या है किसी से छुपी नहीं है, उसके स्थापना समारोह पर यह बात कही गई कि सेलेक्टिव जो इंटरप्रिटेशन है मानवाधिकार का, सेलेक्टिव जो प्रेजेंटेशन हो रहा है, माने चुनिंदा जो इसके व्याख्याएं होती हैं, वो अच्छी चीज नहीं है और उससे देश की इमेज खराब होती है। इस तरह की बात हम अक्सर सुना करते हैं, खासकर जो भी सत्ता में रहता है देश के, कभी कांग्रेस हो, बीजेपी आज है, जो भी सत्ता में रहता है कहता है भाई मानवाधिकारवादी जो हैं वो देश की छवि खराब कर रहे हैं। आखिर ऐसी क्या बात है मानवाधिकार में कि देश की छवि खराब हो जाती है? अगर कहीं किसी भी व्यक्ति के लोकतांत्रिक अधिकार का, नागरिक अधिकार का हनन होता है और उस पर सवाल कोई उठा रहा है संगठन विशेष, चाहे वो भारत का संगठन हो या दुनिया के किसी और मुल्क का संगठन हो, यो यूनाइटेड नेशन से जुड़ी कोई ऑर्गेनाइजेशंस हो या बाहर की हो, आखिर इसमें क्या बुराई है? एक इंसान के लिए अगर एक इंसान आवाज उठा रहा है तो इसमें बुराई किस बात की है? अगर शासन की संस्थाएं लोगों के नागरिक अधिकारों पर कुठाराघात कर रही हैं तो मैं समझता हूं कि आवाज उठाना किसी का भी कर्तव्य है। इस पूरी दुनिया में कोई कहां कहां का रहने वाला है इसका कोई मतलब नहीं है। मनुष्यता एक है। हम ग्लोबल विलेज की बात करते हैं जब आर्थिक मसला आता है, जब कंपनियों का मसला आता है, जब मल्टीनेशनल्स का मामला आता है, लेकिन जब मनुष्यों का मामला आता है तो हम दीवार खड़ी कर देते हैं। सवाल इस बात का है कि यूनाइटेड नेशन जो जनरल असेंबली है उसने 1948 में 1948 में universal declaration of human rights जब जारी किया था, तब से लेकर आज तक पूरी दुनिया में न जाने कितने सत्र हो चुके हैं। तमाम मानवाधिकार जो सम्मेलन हैं, मानवाधिकार के विशेष सम्मेलन हैं, लेकिन आखिर भारत जैसे मुल्क में जो दुनिया का इतना बड़ा मुल्क है, हालांकि बार-बार अब कहा जा रहा है कि हमारी जो डेमोक्रेसी है वो बहुत कमजोर है, हमारी डेमोक्रेसी जो है उसमें बहुत त्रुटियां हैं, बहुत दोष हैं, ये सब अब चीजें सामने आ रही हैं और वो भी दुनिया के वैश्विक यानी ग्लोबल प्लेटफॉर्म्स पर ये बातें डिस्कस की जा रही हैं।
तो ऐसे दौर में मैं समझता हूं कि मानवाधिकारों पर सवाल उठाना या मानवाधिकारों के संरक्षण की अपील पर सवाल उठाना कहीं ना कहीं मानवाधिकारों के हनन के बराबर हो जाता है। इसलिए कई बार तो मुझे लगता है दोस्तों कि मानवाधिकारों पर जेनेवा में जो यूनाइटेड नेशन का जो human rights काउंसिल है, उसको चाहिए कि इंडिया के, भारत के बड़े राजनेताओं को बाकायदे वहां बुलाए, हमारे देश के मीडिया संस्थानों को चलाने वालों को बुलाए, खासकर एंकर एंकरनियां जो हैं उनको बुलाए, और खासकर हिंदी वालों को तो जरूर बुलाए, और वहां पर बाकायदे सेशन हो, समझाया जाए लोगों को कि human rights क्या है और human rights का कैसे इंटरप्रिटेशन किया जाना चाहिए और कैसे ये लोकतांत्रिक मानवाधिकार है, कैसे ये राजनैतिक अधिकार भी है। उस पूरे जो वैश्विक डिक्लेरेशन था, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन, उसके एक एक बिंदु पर बाकायदे वर्कशॉप की जानी चाहिए इंडियन पॉलिटिशियन के लिए, इंडियन मीडिया पर्सन्स के लिए और इंडियन जो भी एनजीओ हैं इस तरह के क्षेत्रों में काम करने वाले, जिससे कम से कम एक, एक अवेयरनेस जो है मानवाधिकारों को लेकर अपने देश में पैदा हो। अब उदाहरण के तौर पे मैं बड़े-बड़े उदाहरण नहीं दूंगा जो बड़े-बड़े मंचों पर किए जाते हैं, मैं एक छोटी सी बात आपके सामने पेश करना चाहता हूं। अभी जम्मू कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में भी human rights की बात बहुत की जाती है। मैं उसके केवल एक छोटे से एस्पेक्ट को आज उठाना चाहता हूं जो बिल्कुल ताजा तरीन है, ज्वलंत है, जिस पर कोई बात नहीं करता, जिस पर शासन के प्लेटफॉर्म से बात नहीं हुई है, जिस पर मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पर बात नहीं हुई है। और माफ कीजिएगा, अंग्रेजी और हिंदी अखबार जितने हैं उसमें जो अभी तक मैंने दिल्ली में पढ़ा, सिर्फ एक अखबार अंग्रेजी को छोड़कर मैंने ये खबर भी कहीं नहीं पढ़ी। और वो एक ऐसी खबर है जो हमारे देश में मानवाधिकारों के सेलेक्टिव इंटरप्रिटेशन की बात करने वाले जो लोग हैं उनको जरूर उस खबर पर गौर करना चाहिए। और वो खबर क्या है दोस्तों? खबर यह है, हम सब जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में, कश्मीर वैली में हाल के दिनों में सात निर्दोष नागरिकों की हत्या कर दी गई। एक द रेजिस्टेंस फ्रंट नाम के एक ऑर्गेनाइजेशन ने, ऐसा बताया जाता है, हमारी सुरक्षा एजेंसियों के हवाले ये बात आई कि द रेजिस्टेंस फ्रंट ने ये सब किया है। रेजिस्टेंस फ्रंट क्या है कोई नहीं जानता, उसके बारे में, इस आतंकी गिरोह के बारे में कोई अभी तक जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पे नहीं है, पब्लिक स्फीयर में नहीं है। ये सुरक्षा एजेंसियों के हवाले ये खबर आई है।
कहा गया कि सात लोगों को जो मारा गया उसमें यही इन्वॉल्व है। उसमें माखन लाल बिंद्रू जो एक बहुत मशहूर कश्मीरी पंडित, उनकी भी हत्या की गई, जिनकी हत्या 1991 से लेकर आज तक कभी जिस पर हमला नहीं हुआ। एक बहुत प्रतिष्ठित कश्मीरी पंडित परिवार। लोग कहते थे पंडित जी आप चले जाओ यहाँ से, उस दौर में जब मिलिटेंसी का बहुत सघन दौर था। ऐसा मुझे श्रीनगर के पत्रकारों ने बताया। उन्होंने कहा कि पंडित जी से जब कहा जाता था कि पंडित जी बहुत सारे कश्मीरी पंडित चले गए, आप भी चले जाओ, पता नहीं कब क्या हो जाए यहाँ। वो कहते थे नहीं जी, हमारी तो ये जन्मभूमि है, अरे हमारा कर्म भूमि है, हम यहीं के हैं, हम यहीं की नदियाँ, यहीं के पहाड़, यहीं के जंगल, यहीं के, यहीं की हवा, सब कुछ हमारा, हम कहाँ छोड़कर जाएंगे। और उनको पूरे मिलिटेंसी में कभी कुछ नहीं हुआ। बेहतरीन दवाखाना उनका था, बेशकीमती से लेकर सस्ती दवाएं, हर दवा वहां उपलब्ध हो जाती थी। और कई बार बिंद्रू साहब तो रात को भी, अंधेरी रात को भी जब सब कुछ बंद हो जाया करता था, किसी मरीज के लिए अगर जरूरत पड़ी तो बड़े-बड़े अस्पताल वाले कहते थे बिंद्रू साहब की विनती करो, दुकान खोलकर दवा दे देंगे, और बिंद्रू साहब दिया करते थे। इस तरह के दरिया दिल आदमी थे वो, उनकी नृशंस हत्या कर दी गई। इसके अलावा दोस्तों, वहां पर जम्मू कश्मीर में सुपिंदर कौर जो प्रिंसिपल थी, दीप, दीपक चंद टीचर थे, इन सब की हत्या की गई। और इन सब के साथ जो कश्मीरी लोग थे, कश्मीर के रहने वाले थे, एक बिहार के भी एक व्यक्ति की हत्या की गई, जो वस्तुतः एक मजदूर, वो पूरी पानी, पानी पूरी इसका एक, अ, अ, ठेला लगाते थे। और इसके पहले, अ, पानी पूरी बेचने से पहले उन्होंने मजदूरी भी की, कलकत्ता में भी उन्होंने नौकरी की, कोलकाता वहां भी नौकरी की, लेकिन कोरोना दौर में उनकी नौकरी छूट गई, मजदूरी का काम करते थे। बहुत ही गरीब, चार बेटियों और दो बेटों के पिता, कोई जमीन नहीं उनके पास। अगर कल्टीवेशन के लिए जमीन होती, बिहार जैसे सूबे में लैंड रिफॉर्म्स हो गया होता तो उनके पास भी जमीन होती, खेती कर रहे होते। लेकिन उनका सबसे बड़ा बेटा ग्यारह साल का है, विक्रम। अभी मु-, मैंने उससे फोन पर बात की, बड़ी मुश्किल से फोन नंबर मैंने हासिल किया। वो भागलपुर में रहते हैं एक गांव में, फिर पैती के पास। और पता ये चला कि वीरेंद्र पासवान उनका नाम है, इनको, इनकी भी हत्या की गई। यानी जो आतंकी थे, कथित आतंकी या आतंकी जो भी हों, कौन थे, कौन मारने वाले कोई नहीं जानता अभी तक, पुलिस उसकी छानबीन कर रही है। वीरेंद्र पासवान की भी शहादत हुई। दोस्तों, चाहे आतंकियों द्वारा मारे जाने वाले लोग हों या किसी दुर्घटना के शिकार लोग हों, ऑल ऑफ सडन कोई ऐसी घटना हो गई जिसमें किसी की मौत हो जाए, तब भी हमारी सरकार बहुत दरिया दिल है। वो अमेरिका से लेकर जापान, रूस, इंग्लैंड, हर जगह से ऐसी स्थितियों में जो लोगों के पार्थिव शरीर हैं सम्मान के साथ भारत लाती है। अपने देश में देखा गया है कि कहीं भी कोई शहादत हुई हो, कोई दुर्घटनावश, इमरजेंसी वश कहीं कोई मौत किसी की हो गई तो सरकारें इंतजाम करती हैं। लेकिन ताज्जुब होगा आपको कि वीरेंद्र पासवान के पार्थिव शरीर को जो आतंकियों द्वारा मारे गए कश्मीर वैली में, उनको उनके बीवी बच्चों तक नहीं पहुंचाया गया। पता नहीं ये खबर दिल्ली वालों को है कि नहीं। दिल्ली वालों का मतलब दिल्ली में सरकार चलाने वालों को, जो केंद्र की सरकार चलाते हैं, जो हुकूमत चलाते हैं। वीरेंद्र पासवान की डेड बॉडी, उनका पार्थिव शरीर, उनके मारे जाने के बाद उनका चेहरा उनकी पत्नी को देखने को नहीं मिला, उनके बेटे को देखने को नहीं मिला, उनकी चार बेटियों को देखने को नहीं मिला। वो अपने पिता के पार्थिव शरीर को चूमना चाहते रहे होंगे, उस पर फूल माला चढ़ाने, चढ़ाना चाहते रहे होंगे, लेकिन ये मौका उनको नहीं दिया गया। उनके बेटे ने कहा कि श्रीनगर के एडमिनिस्ट्रेशन ने यह जरूर कहा था कि वो कोशिश करके आपके पिता का पार्थिव शरीर पटना पहुंचा सकते हैं, लेकिन पटना से एक गांव लाने का कोई प्रबंध नहीं किया जा सका। और वो इतने गरीब लोग हैं, इतने गरीब लोग हैं, सोचिए जिसके पास खेत नहीं है, जिसके पास जमीन नहीं है, जिसके पास ठीक से रहने को नहीं है, वरना कौन ऐसा बिहारी मजदूर होगा या बिहार का कोई नागरिक होगा जो इस दौर में जम्मू कश्मीर जाकर के और, अ, ये क्या बोलते हैं पानीपुरी वो बेचने के लिए, अ, ठेला चलाए। जाहिर है मजबूरी है, और ये मजबूरी पेट है, बच्चों का लालन पालन है, पढ़ाई लिखाई है, क्योंकि वो सपना देखते थे कि मैं तो मजदूर हूं, मैं अपने बच्चों को पढ़ा लिखा कर नौकरी करने लायक बनाऊंगा। ये अपने बेटे विक्रम से वो कहा करते थे वीरेंद्र पासवान, उनका सपना था, लेकिन सपने के साथ वो चले गए। जिन आतंकवादियों ने या जिन लोगों ने भी मारा उनको, शायद उनके सपने के बारे में उनको नहीं मालूम रहा होगा, लेकिन अपनी सरकार, अपनी सरकारें कहिए, उनके पार्थिव शरीर को उनके गांव तक नहीं पहुंचा सकी। यह सच है।
और उनका क्रिमेशन श्रीनगर में ही कर दिया गया। संजोग था कि उनके एक छोटे भाई वहाँ मौजूद थे, उनके परिवार के, और उनकी उपस्थिति में उनका क्रिमेशन कर दिया गया। लेकिन वो भी चाहते थे कि गाँव तक जाएँ, उनकी माटी भागलपुर की माटी में जाकर मिले, भागलपुर की गंगा में जाकर मिले। ये सब सपना था, ये सब इच्छा थी, लेकिन इच्छाएँ नहीं पूरी हो सकी। वीरेंद्र पासवान को, उनके परिवार को अभी तक बीस हजार रुपया बीडीओ साहब दे गए हैं। बीस हजार का एक चेक मिला है। बिहार सरकार ने दो लाख रुपए की घोषणा की है उनके मरने के बाद मुआवजे के तौर पे, वो अभी तक नहीं मिला है। केंद्र सरकार या जम्मू कश्मीर सरकार की ओर से ऐसी कोई घोषणा अभी तक नहीं है। तो मैं यही कह रहा हूं आपसे, यही सवाल उठा रहा हूं मानवाधिकारों पर कमेंट करने वाले अपने देश के राजनेताओं से, ये वीरेंद्र पासवान का, उनकी पत्नी का, उनके बच्चों का ये मानवाधिकार था, ये मानवाधिकार है कि आप ससम्मान उनके पार्थिव शरीर को उनके घर पहुंचाते। इतने जहाज चलते हैं, इतनी गाड़ियां चलती हैं, इतना डीजल फूंकता है, इतना पेट्रोल बर्बाद होता है। नेताओं के, अफसरों के चलने पर, उड़ने पर उस खर्च का हिसाब बेहिसाब है। लेकिन एक व्यक्ति जो जम्मू कश्मीर में काम करते हुए, श्रम करते हुए मारा गया आतंकियों के हाथों, आतंकवाद से लड़ने वाली, बहादुरी के साथ लड़ने वाली हमारी सरकार को एक ऐसे व्यक्ति जो आतंकवाद का विक्टिम बना, उसके पार्थिव शरीर को उसके घर तक पहुंचाने का न तो कोई मिजाज है, न तो इच्छा शक्ति है और न तो उसके पास धन है। कल्पना कीजिए, यह है मानवाधिकारों का हनन। आप मानवाधिकारों को कैसे नजरअंदाज करते हैं, ये एक उदाहरण है। एक तो आप उनको जमीन नहीं देते जोतने के लिए, उनको जीने का अधिकार नहीं देते, समता का अधिकार नहीं देते। आप देखिए हमारे भारत के संविधान में, माफ कीजिएगा, भारत के संविधान का आर्टिकल चौदह और पंद्रह दोनों समता के अधिकारों के सुनिश्चित करने की बात करते हैं। दोनों जो हैं विधि के समक्ष समान है पूरे देश के नागरिक। लेकिन एक खेती से जीने का सपना देखने वाला आदमी खेती की दो बीघे जमीन भी नहीं पा सकता।
क्यों नहीं पा सकता? क्यों किसी के पास 200 एकड़ ज़मीन रहेगी और किसी के पास दो बीघा ज़मीन नहीं रहेगी? वो खेती योग्य ज़मीन चाहता है, वो खेतीहर है, खेतीहर होना चाहता है, लेकिन उसको मजदूरी करनी पड़ रही है और मारे जाने पर क्या दुर्दशा हो रही है आप देखें। तो मानवाधिकार ये है जनाब कि आप कैसे लोगों के सम्मान की ज़िंदगी की वापसी कैसे हो उनकी। लेकिन हमने मानवाधिकारों को ऐसा समझ लिया है कि जैसे वो सत्ता पर उठने वाला हर सवाल मानवाधिकार है। जी हाँ, मानवाधिकारों में लोकतंत्र का भी अधिकार है और नागरिकों के भी अधिकार है, हर तरह के अधिकार उसमें शामिल है। अब कोई ये कह रहा है, अभी हमने एक बयान देखा कि जो लोग विनायक दामोदर सावरकर के माफीनामे पर सवाल उठा रहे हैं, जो लोग ये कह रहे हैं कि उन्होंने माफी मांगकर बड़ा गलत किया था, उन्हें नहीं मालूम कि महात्मा gandhi से उन्होंने सहमति ली थी इसकी। अगर थोड़ी देर के लिए कल्पना कर लीजिए कि gandhi से सहमति ली थी, कल्पना कर लीजिए, हालाँकि ये बिल्कुल निराधार है, तो क्या किसी व्यक्ति से सहमति लेकर माफी मांगना इसको कैसे जायज ठहराया जा सकता है? भगत सिंह से भी बहुत लोगों ने कहा था कि आपको अभी मरने की जरूरत नहीं है, मरना नहीं चाहिए, शहादत नहीं चाहिए, आप बाहर आइए। लेकिन उन्होंने क्या पत्र लिखा था अंग्रेजों को, हुकूमत को क्या पत्र लिखा था? और सावरकर साहब तो एक बार नहीं कई बार उन्होंने माफीनामा भेजा। और अब 1911 में अगर माफीनामा भेजा तो महात्मा gandhi तो 1915 में भारत आए, तो माफीनामा पहुँचा कैसे? क्या व्हाट्सएप से पहुँच गया था? इंस्टाग्राम से पहुँच गया था? किसी IT cell ने पहुंचाया था? कहाँ से सहमति ली थी? 1911 1915 कितना ह्यूज गैप है। और आप कह रहे हैं कि वीर सावरकर, सावरकर साहब पर जो सवाल उठाता है उसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। यह भी मिजाज बताता है कि मानवाधिकारों को लेकर, नागरिक अधिकार को लेकर, लोकतांत्रिक अधिकारों को लेकर कितना अजीब सा मिजाज है मौजूदा सत्ताधारियों का। क्यों नहीं टॉलरेट करेंगे? टॉलरेट करना भी लोकतांत्रिक अधिकार है, एक लोकतांत्रिक मिजाज है। सवाल उठाना लोगों का लोकतांत्रिक अधिकार है और आपका बर्दाश्त करना आपका एक दायित्व है। अगर सत्ता, शासन चलाने वाले लोग, एग्जीक्यूटिव्स, अगर उनमें सहिष्णुता नहीं है कि अपने शासन के तौर तरीकों पर सवाल उठाने वाले नागरिकों की बातों को वो टॉलरेट करें। इतना अगर इंटॉलरेंस है कि सवाल उठाने पर आप कहते हैं कि बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, तो यह बताता है कि वाकई आपका मिजाज लोकतांत्रिक नहीं है। और लोकतांत्रिक मिजाज नहीं है तो आप लोगों के मानवाधिकारों का कतई सम्मान नहीं करेंगे। इसलिए दोस्तों, एक लोकतांत्रिक संविधान के तहत चलने वाली सरकार, उसके लोग अगर लोकतांत्रिक नहीं हैं तो वो मानवाधिकारों का संरक्षण भी नहीं कर सकते। मानवाधिकारों के संरक्षण के लिए जरूरी है कि लोग लोकतांत्रिक हों, उनके अंदर लोकतांत्रिक मिजाज हो। ये बयान मैं देखकर चौंक गया। रक्षा मंत्री जी बयान दे रहे हैं कि यह चीज कतई बर्दाश्त नहीं की जाएगी कि कोई आलोचना करे। क्यों नहीं आलोचना करेंगे? यहां तो महात्मा gandhi की भी आलोचना होती है, सुभाष चंद्र बोस की भी आलोचना होती है। आलोचना करना भी एक लोकतांत्रिक अधिकार है। अंधभक्ति जो है वो लोकतंत्र के लिए और एक लोकतांत्रिक मिजाज के लिए, एक बेहतर लोकतंत्र के लिए, हमारे समाज, हमारे देश के लिए कोई अच्छी चीज नहीं है। सवाल जब उठते हैं तो उससे बात निकलती है, और जब बात निकलती है तो जाहिर है रास्ता निकलता है। ये तो राजा महाराजाओं के दौर में होता था कि कोई सवाल नहीं उठा सकता, कोई बात ऐसी नहीं कर सकता जो शासक को पसंद न हो। जनाब, ये लोकतंत्र है और जब तक ये संविधान है तब तक लोग सवाल उठाएंगे, हर एक चीज पर सवाल उठाएंगे। और यहां तो इस देश के राष्ट्रपति ने सवाल उठा दिया था कि सावरकर को भारत रत्न नहीं दिया जाना चाहिए। क्यों नहीं दिया जाना चाहिए? जी, मैं के आर नारायणन साहब की बात करता हूं। के आर नारायणन साहब के समय अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे। उनकी सरकार ने प्रपोज किया था भारत रत्न देने का सावरकर साहब को, लेकिन राष्ट्रपति के आर नारायणन ने बहुत प्यार से, क्योंकि वाजपेयी जी और उनके बीच में काफी अच्छे संबंध थे, दोनों के अलग-अलग सोच के बावजूद, अलग-अलग मिजाज के बावजूद, लेकिन एक वर्किंग रिलेशन अच्छा था। उन्होंने वाजपेयी जी को काफी समझाने में उनको सफलता मिली और ये प्रस्ताव फिर आगे नहीं बढ़ा और इस तरह भारत रत्न विनायक दामोदर सावर-, सावरकर को नहीं मिला। ये एक फैक्ट है और ये राष्ट्रपति भवन में काम करने वाले उस समय के पदाधिकारियों ने हम जैसे पत्रकारों को बताया और मीडिया में ये बात आई। तो इसलिए हमारा ये कहना है कि सवाल उठाने पर सवाल नहीं उठाया जा सकता है, सवाल उठाने पर आपत्ति नहीं की जा सकती है।
तो दोस्तों, आज मानवाधिकारों के इसी पहलू पर मैं बात करना चाहता था और वीरेंद्र पासवान की ये कहानी भी आपके सामने लाना चाहता था कि कैसे हमारी सरकार अमीर घरों के लोगों के लिए सब कुछ करने को तैयार है। जो अमीर लोग हैं वो जीवित हों चाहे दुखद किन्हीं कारणों से कहीं किसी की मृत्यु हो जाए, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण परिस्थितियों में ऐसी होती है, लेकिन उनके लिए सारा इंतजामात किया जाता है। हवाई जहाज आते हैं, हवाई जहाज से सारा कुछ किया जाता है, लेकिन इसी देश का एक नागरिक काम करते हुए जब शहीद होता है आतंकी हाथों से, तो उसे कोई नहीं पूछता। उसके बीवी बच्चे उसे अंतिम अंतिम दर्शन भी नहीं कर पाते। शर्मनाक है। और यह सवाल उठाना हमारा लोकतांत्रिक अधिकार है। और उनके बच्चों का, उनकी बीवी का, उन्हें अंतिम तौर पे देखना, अंतिम यात्रा में शामिल होना, ये उनका मानवाधिकार था। और नैतिक अधिकार लोग मानवाधिकारों का एक हिस्सा है, क्योंकि मानवाधिकारों में नैतिकता होती है, मानवीयता होती है। तो आज बस इतना ही दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।